एक आदमी जो हाई स्कूल की शिक्षा को पूरा नहीं कर पाया, इतने गरीब परिवार से था कि उसको खर्च चलाने के लिए अपनी किशोर अवस्था से ही नाश्ते रेड़ी के ठेला ही पेट्रोल पंप पर तेल बेचने का काम करना पड़ा। ऐसे लड़के ने जब अपना वृद्ध के तौर पर दुनिया को अलविदा कहा तो उसकी संपत्ति का मूल्य बासठ हज़ार करोड़ से रुपए से भी ज़्यादा था। अगर आप भी अभी तक उस शख्सियत को नहीं जानते तो उस व्यक्ति का नाम था धीरूभाई अंबानी। एक ऐसा सफल चेहरा, सफल होने के लिए पैसा नहीं, नियत होनी चाहिए। सफलता उन्हीं को मिलती है के लिए जोखिम उठाना पड़ता है। तो दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल पर सबकी बातों में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धीरूभाई अंबानी से जुड़ी कुछ खास बातें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। 28 दिसंबर 1932 को गुजरात के जूनागढ़ के एक छोटे से गांव चोड़वारा में धीरजलाल हीरालाल अंबानी का जन्म हुआ। पिता गोवर्धन भाई अंबानी एक शिक्षक थे, माता जमुना बेन एक सामान्य गृहिणी थीं। धीरूभाई के चार भाई बहन और थे। इनमें बड़े परिवार का लालन पालन करना अध्यापक गोवर्धन के लिए सरल काम ना था। और एक समय ऐसा आया, आर्थिक परेशानियों की वजह से धीरूभाई अंबानी को पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी और उनकी स्कूली शिक्षा अधूरी रह गई। पिता की मदद करने के लिए धीरूभाई छोटे मोटे काम करने लगे। यह उदाहरण की हर एक सफलता के पीछे ढेरों असफलताएं छुपी रहती हैं। धीरूभाई अंबानी एकदम सटीक खरी उतरी। पढ़ाई छोड़ने के बाद पहले वह धीरूभाई अंबानी फल और नाश्ता के बीच में काम करने लगे, लेकिन कुछ खास फायदा नहीं हुआ। उन्होंने दिमाग लगाया और गांव के नज़दीकी स्थित धार्मिक पर्यटक स्थल गिरनार में पकौड़े बेचने का काम शुरू किया। यह काम पूरी तरह आने वाले पर्यटकों पर निर्भर था, जो साल में कुछ समय के लिए अच्छा चलता था, बाकी समय इनमें कोई खास लाभ नहीं था। धीरूभाई ने इस काम को कुछ समय बाद बंद कर दिया। बिजनेस में मिली पहली दो असफलताओं के बाद पिता उन्हें नौकरी करने की सलाह दी। भाई के बड़े भाई रमणीक भाई उन दिनों यमन में नौकरी किया करते थे। उनकी मदद में धीरूभाई अंबानी यमन जाने का मौका मिला। वहां उन्होंने सेल कंपनी में पेट्रोल पंप पर नौकरी की शुरुआत की और मजहब को दो साल की मेहनत और योग्यता की वजह से प्रबंधक के पद पर पहुंच गए। घटनाएं उन समय की हैं जो कि सेल कंपनी में अपनी सेवा दे रहे थे। जहां वे काम करते थे वहां काम करने वाला कर्मचारियों को चाय महज 25 पैसे में मिलती थी, लेकिन धीरूभाई के पास एक बड़े होटल में चाय पीने जाते थे, वहां चाय एक रुपये में चुकाया करते थे। उन्होंने इसका कारण पूछा गया तो उन्होंने बताया कि होटल में बड़े-बड़े व्यापारी आते हैं और बिजनेसमैन की बातें करते हैं। इसी तरह उनकी दूसरी घटना भी परखी नज़र अफसर भुगतानों की क्षमता का इशारा करती है। हुआ यूं कि उन दिनों समन यमन में चांदी और सिक्कों का प्रचलन था। धीरूभाई ने ऐसा एहसास हुआ कि इन दिनों सिक्कों और चांदी का मूल्य सिक्कों के मूल्य से भी ज़्यादा है और उन्होंने लंदन में एक कंपनी इन सिक्कों को गलाकर आपूर्ति करनी शुरू कर दी। यमन की सरकार को जब यह पता बात चली और मोटा मुनाफा कमा चुके थे और दोनों घटनाएं इशारा कर रही थीं कि धीरू अंबानी के पास एक सफल बिजनेसमैन बनने के सारे गुण हैं। यमन के धीरूभाई का समय बीत रहा था, वहीं आज़ादी की लड़ाई शुरू हो गई थी। ढेरों भारतीयों को यमन छोड़ना पड़ा। इस पेशेवर को अवसर में धीरूभाई अंबानी ने भी यमन को छोड़ दिया। ईश्वर ने एक सफल बिजनेसमैन बनने के लिए परिस्थितियां गढ़ी शुरू कर दी थीं। इस नौकरी के चलते बाद में उन्होंने नौकरी की बजाय बिजनेस करने का निर्णय लिया, लेकिन व्यापार शुरू करने के लिए पैसों की ज़रूरत थी। धीरूभाई के पास निवेश करने के लिए रकम नहीं थी, इसलिए उन्होंने फिर धीरूभाई अंबानी जी ने अपने मामा के साथ बिजनेस व्यापार शुरू किया और इन्होंने शुरुआत में शक्कर और मसालों का काम चालू किया। वहीं इसके बाद यहाँ पर रिलायंस कमर्शियल कॉरपोरेशन की नींव पड़ी। इसके बाद सूरत में कारोबार प्रवेश कर दिया। उसके बाद यहाँ उन्होंने सूत का काम भी चालू कर दिया, जो कि एक जोखिम से भरा था और इसको मामा को पसंद नहीं था, तो दोनों अलग हो गए। 1966 में रिलायंस की शुरुआत हुई। वहीं पर इसके बाद इन्होंने अहमदाबाद में भी अपनी फैक्ट्री डाल दी और यह घर घर भी पहुंच गई। धीरूभाई अंबानी ने यह विमल चालू किया। विमल उनके बड़े भाई के बेटे का नाम था, तो यह बहुत मशहूर हुआ। उसके बाद इनके दो बेटे हुए, मुकेश और अनिल की दो बेटियां भी थीं, दीप्ति और नीना। वहीं इन्होंने धीरूभाई अंबानी ने इसके बाद कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। पेट्रोलियम, दूरसंचार जैसी कंपनी भारत में सबसे बड़ी कंपनी बन गई। 6 जुलाई 2002 को उनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद उनके बड़े बेटे मुकेश अंबानी इनके कारोबार को संभाल रहे हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक और ऐसी ही वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।